जब तेंदुआ बच्चे पर हमला करता है, उसी समय झलकारी ने तेंदुए के साथ लड़ाई करते हुए तेंदुओं तो तेंदुए को तेंदुए को मार भगाया। मार भगाया, उसको गिरा दिया। इसके चलते jhalkari bai अपने क्षेत्र में काफ़ी लोकप्रिय हो गई थी। यानी वीर पति की पत्नी, वीर पिता की बेटी अपने कारनामों से बहुत अधिक अच्छी तरह से शादी से पहले ही वो इस प्रकार की बहुत सारी वीरांगना वाली उनकी घटनाएँ सब तरफ सब दूर फैल चुकी थी। jhalkari bai की भारी सुरक्षा के साथ जब एक तंबू में कैद किया गया था, हालाँकि एक मौका देखते ही jhalkari bai रात में कैद से भाग गई। अगले दिन जनरल ह्यूज रोज ने किले में एक भयंकर हमला किया, एक भयंकर हमला किया जिस किले में jhalkari bai जाके बैठी थी, थोड़ा सा आराम करने लगी थी, अगले दिन फिर युद्ध की तैयारी के लिए तैयार हो रही थी। लेकिन इस बीच में जनरल ह्यूरोज ने हमला करके अब वो सारे अंग्रेज सरकार के सामने लज्जित नहीं होना चाहता था कि बड़ी मुश्किल से पकड़ा और फिर वो भाग गई। जनरल ह्यूरोज ने उस किले पर एक भयंकर हमला किया जहाँ jhalkari bai से भिड़ना पड़ा, फिर मुकाबला किया। एक लंबी लड़ाई में उनका पति वीरगति को प्राप्त हो गया था और वो एक कैनन शॉट के द्वारा मारे गए थे, तोप के एक गोले के द्वारा, और तोप का ही एक गोला jhalkari bai को भी लगा, उससे jhalkari bai की भी उसी किले में मृत्यु हो गई। और अंतिम क्षण में जो उद्घोष किया, जो नारा लगाया, वो था जय भवानी, जय भवानी कहती हुई, जय भवानी कहती हुई ये वीरांगना अपनी छोटी आयु में ही इस संसार से चलती बनी, इस सफ़र को समाप्त करके अपने पीछे अपनी गाथाएँ छोड़कर, अपनी वीरता की, शौर्य की स्मृतियाँ छोड़कर और इसके ऊपर जो जनरल ह्यूरोज ने कहा, पहले भी कहा है, उसको जो इंग्लिश में उसने लिखा था, वो लाइनें मैं बता रहा हूँ आपको। If even one percent of the Indian women go mad this way, we Englishmen will have to leave everything here and go away. हमको भाग जाना पड़ेगा अगर एक परसेंट भी ऐसी महिलाएँ jhalkari bai की तरह हो जाएँ। इस प्रकार की सारे देश के अंदर, सारे विदेश में इनकी कथाएँ अंग्रेजों ने सारी दुनिया के अंदर जाके सुनाई। यद्यपि उनके लिए ये कोई अच्छी बात नहीं थी, लेकिन इस बात को वो छुपा भी नहीं सकते थे। वो आश्चर्य में पड़ जाते थे कि ये क्या चीज़ थी। वीरांगना jhalkari bai का संक्षिप्त इतिहास मैंने आप लोगों के सामने आज रखने का प्रयास किया है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, उसके सूत्रधार और उसकी उपलब्धियाँ और वीर मंगल पांडे की पहली गोली जो अठारह सौ सत्तावन में इकतीस मार्च को यद्यपि समय से पूर्व हो जाने के कारण कुछ गड़बड़ भी हुई, लेकिन कितना बड़ा समर था जो अठारह सौ सत्तावन से आरंभ होके उन्नीस सौ सैंतालीस की आज़ादी का आधार बना, नींव बना, उसकी नींव तभी रखी गई थी। हम चर्चाएँ करेंगे आगे भी ऐसे ही अज्ञात अनगिनत नायक नायिकाओं को आपके सामने रखने का मेरा प्रयास रहेगा। जय भारत।